Strolled का क्या अर्थ होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Strolled का दो तरीके से इस्तेमाल किया जा सकता है। एक तो जिसे स्ट्रोल किया गया हो या जो स्ट्रोल किया जा चुका हो उसे हम एडजेक्टिव के रूप में Strolled कह सकते हैं। इसके अलावा Strolled जो है वो स्ट्रोल का पास्ट टेंस और पास्ट पार्टिसिपल होता है, यानी कि स्ट्रोल की ही सेकंड और थर्ड फॉर्म होती है Strolled. और स्ट्रोल का अर्थ होता है आवारा फिरना, इधर उधर फिरना, चहलकदमी करना, टहलना, पैदल घूमना, विचरना या घूमना। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि वे भीड़ के बीच टहल रहे थे तो आप कहेंगे they strolled among the crowds, they strolled among the crowds. या अगर आप ये कहना चाहें कि हम पार्क में टहलते रहे तो आप कहेंगे we strolled through the park, we strolled through the park. या अगर आप ये कहना चाहें कि वह समुद्र तट पर साथ साथ टहलता रहा तो आप कहेंगे he strolled along the beach along, he strolled along the beach along.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।